चाहे आप किसी भी शहर के रहने वाले क्यों ना हो, अगर आपने लाइफ में एक बार भी ये सब्ज़ी नहीं खाई तो कुछ नहीं खाया। नमस्ते, मेरा नाम है अंजलि, आप देख रहे हैं Cook With Apni Rasoi। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल एक सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। देखिए, ये है urad dal की badi। यूँ तो ये काफ़ी सारे दालों से बनाई जाती है, जैसे कि उड़द, चना, मूंग, धुली हुई मूंग, छिलके वाली मूंग और मसूर की दाल से भी इसे बनाकर तैयार किया जाता है। तो इसे बनाते कैसे हैं, इसकी रेसिपी मैं कभी और शेयर करूँगी। आज मैं आपके लिए urad dal की badi ki sabji recipe लेकर आई हूँ, जिसे मुंगोड़ी भी कहते हैं। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपके यहाँ पर इस बड़ी को क्या बोलते हैं। इसे बनाना जितना आसान है, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। इसे बनाने के लिए बहुत ही कम चीज़ें हमें चाहिए और फटाफट से ये टेस्टी सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है, जो आप एक बार खाएँगे तो जिसका स्वाद ज़िंदगी भर भूल नहीं पाएँगे। तो इसे बनाने के लिए मैं बैंगन का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर आलू या फिर घिया के साथ भी इसे बना सकते हैं। सेम तरीके से बनाया जाता है ये, बस सब्जियों को चेंज कर सकते हैं आप, पर बैंगन के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के बैंगन ले लिया है और इसे काट लूँगी। साथ ही साथ मैं आपको इसमें क्या-क्या चीज़ डालूँगी ये भी आपको बताती जाऊँगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 200 ग्राम urad dal की badi ले ली है और दो बैंगन, ये 500 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा बैंगन है और ये कच्चा बैंगन है, इसमें ज़्यादा बीज नहीं है। तो जब भी आप इस सब्ज़ी को बनाएं तो बैंगन का खास ध्यान रखें कि ज़्यादा बीज वाला बैंगन आप ना लेकर आएँ मार्केट से। नॉर्मल सी चीज़ें हमें चाहिए जो हमारे घर में हर रोज़ बनती है सब्जियां, उसी से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं। जैसे कि एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, दो बड़े साइज़ के टमाटर बारीक कटे हुए, नमक, हल्दी, धनिया, मिर्ची पाउडर। तड़के के लिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ जीरा और काली राई या फिर सरसों, क्योंकि ये बिहार की डिश है तो वहाँ पर सारी सब्जियों में राई या फिर काली सरसों का ही इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। तो देखिए सभी मसालों को मैंने एक कटोरी में रख लिया है। इसमें धनिया, मिर्ची, हल्दी और गरम मसाले का पाउडर है। एक कढ़ाई में करीब चार चम्मच सरसों का तेल डालेंगे हम। तेल को अच्छे से गर्म करके थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बड़ी और इसे दो मिनट के लिए हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही सुनहरा कलर का हो जाएगा तो इसे निकाल कर एक अलग बाउल में रख लेंगे। तो दो मिनट के लिए इसे अच्छे से हमें फ्राई करना है और बचे हुए तेल में हम इसकी सब्जी बनाएँगे। Cook With Apni Rasoi के माध्यम से अगर आप ये रेसिपी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ऐसे ही और रेसिपी देखने के लिए, क्योंकि मैं आपके लिए हर रोज़ एक ऐसी रेसिपी लेकर आती हूँ जो कम समय में तो बनती है, साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी होती है। तो अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी कोई भी नई रेसिपी आपसे ना छूटे, सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाए। ये बिल्कुल फ्री है। तो देखिए दो मिनट हो गए हैं और ये जो बड़ी थी वो बहुत ही अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक अलग से कटोरे में। और बचे हुए तेल में जीरा और राई का तड़का लगाकर हम लहसुन ऐड करेंगे। तो जो लहसुन मैंने लिया था उसे हमने क्रश कर लिया था। आप चाहें तो यहाँ पर लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। तेल हमारा गरम है, इसमें डाल देते हैं राई और जीरा। और जैसे ही राई और जीरा अच्छे से तड़क जाए तो इसमें हम डाल देंगे लहसुन। तो इस सब्जी में लहसुन की थोड़ी सी मात्रा ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर मैं कम से कम तीस पैंतीस कलियाँ लहसुन का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसे मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। ताज़े लहसुन का जो टेस्ट है वो किसी भी सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है। तो लहसुन डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें इस सब्जी में, क्योंकि लहसुन से इस सब्जी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। जैसे ही लहसुन अच्छे से फ्राई हो जाए तो आप यहाँ पर बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें। पर इस वीडियो में मेरे से एक मिस्टेक हो गई है, मैं यहाँ पर प्याज डालना भूल गई हूँ। तो आप पहले प्याज डालें और बाद में बैंगन डालें। तो यहाँ पर मैंने, आप आगे वीडियो में देखेंगे कि मैंने पहले बैंगन डाल दिया है। अगर बाय चांस आप कभी भूल जाएं तो बैंगन के डालने के तुरंत बाद भी आप प्याज डाल सकते हैं, टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा। अगर आप फेसबुक और इंस्टा यूज करते हैं तो वहाँ भी मुझे फॉलो ज़रूर करें, वहाँ भी आपके लिए मैं ऐसी ही रेसिपी लेकर आती हूँ। और मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि आप ये रेसिपी फेसबुक पे देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं या फिर यूट्यूब पे देख रहे हैं। तो देखिए बैंगन को अच्छे से हमें तीन से चार मिनट के लिए तेज़ आंच पर फ्राई करना है। और इसमें लहसुन सबसे पहले जो मैंने डाला है इस तेल में वो जीरा और राई है। एक बार मैं दोबारा बता देती हूँ आपको। जीरा राई डालने के बाद हम डालेंगे लहसुन और उसके बाद प्याज, और प्याज को एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। उसके बाद हम डालेंगे बैंगन। तो क्योंकि मैंने यहाँ पर प्याज पहले नहीं डाला था तो बीच में थोड़ी सी जगह बनाकर तेल में मैंने प्याज डाल दिया है। अब इसे अच्छे से चार से पाँच मिनट के लिए हम भून लेंगे बैंगन को। उसके बाद हम कुछ मसाले और टमाटर ऐड करेंगे। Cook With Apni Rasoi के माध्यम से मैंने आपके साथ ऐसी बहुत सारी रेसिपी शेयर की है जिसे आप देखकर कम समय में बहुत ही टेस्टी खाना बनाना सीख सकते हैं। तो मेरी बाकी भी वीडियो जाकर चैनल पे ज़रूर देखें। मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपी आपको कैसी लगती है ये भी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट के माध्यम से। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड्स, फैमिली और रिश्तेदार के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो लोग भी बहुत ही टेस्टी खाना कम समय में बनाकर खा सके। तो देखिए बैंगन हमने अच्छे से भून लिया है, तो अब इसमें हम डाल देंगे मसाले जो कि मैंने पहले ही आपको बताए हैं। नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और गरम मसाला एक साथ डाल देंगे और इसे हम भून लेंगे दो तीन मिनट के लिए। बैंगन हमारा अच्छे से भूनकर एक अच्छा सा कलर आ जाएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद तेज़ आंच पर एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे।
और फिर हम ऐड कर देंगे जो हमने मुंगोड़ी या फिर बड़ी को फ्राई करके रखा था, उसे ऐड करेंगे। फिर आवश्यकता अनुसार पानी डालकर ढककर इसे पकाएँगे और हमारी बहुत ही टेस्टी सी baingan badi ki sabji बनकर तैयार हो जाएगी। तो इस रेसिपी को आप मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करें। बिहार में ज़्यादातर ये जो सब्ज़ी है, ये बनाकर तब खाई जाती है जब बारिश के मौसम में या गर्मियों के मौसम में अच्छी सब्जियां मार्केट में नहीं आती हैं और जो मिलती है वो महंगी मिलती है, तब इस तरीके की सब्ज़ी बनाकर खाते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बिहार की कोई भी और रेसिपी आप अगर मेरे चैनल से देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं वो रेसिपी आपके लिए लेकर आऊँगी। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की अभी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है मुझे, तो प्लीज़ अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को शेयर भी करें और फुल वॉच करें वीडियो को, वीडियो को लाइक करें। कोई रेसिपी आपको अच्छी लगती है या फिर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिए सभी चीज़ों को ऐड करने के बाद अब इसे एक दो मिनट के लिए हम और तेज़ आंच पर फ्राई कर लेंगे और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो जिस कटोरी से मैंने मसाले और टमाटर प्याज का मेजरमेंट लिया था उसी कटोरे से दो कटोरा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। आप पानी की क्वांटिटी अपने हिसाब से रख सकते हैं। आपको सब्ज़ी चावल के साथ खाना है या रोटी, इसके हिसाब से आप इसमें ग्रेवी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं दो कटोरी पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बनानी है। वैसे ये सब्ज़ी जो है वो चावल के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, लेकिन अगर आप रोटी पराठे के साथ खाएंगे तब भी टेस्टी ही लगेगा। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, बनाने में इसे ज़रा सा भी समय नहीं लगता है। तो देखिए दो कटोरी पानी डालकर इसे ढक कर हम पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए, या फिर तब तक इसे पकाएंगे जब तक जो मुंगोड़ी है हमारी वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो पहले तीन मिनट के लिए इसे मैं ढक कर पका रही हूँ। उसके बाद इसे खोल कर चेक करेंगे कि जो हमारी मुंगोरी है वो अच्छे से पक गई है या नहीं। अगर वो अच्छे से टूट रही है तो समझ जाएं कि आपकी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। तो आइए इसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए चम्मच में एक बड़ी लें और उसे एक बार चाकू या फिर किसी और चम्मच से तोड़ कर देखें। अगर वो आसानी से टूट रहा है तो समझ जाइए कि आपकी सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो इसे गर्मा-गर्म चावल या फिर रोटी के साथ सर्व करें। तो देखिए यहाँ पर मैं चम्मच में एक बड़ी लेकर इसे तोड़कर दिखा रही हूँ। तो देखिए अभी ये थोड़ा सा सख्त है, अच्छे से पका नहीं है, तो इसे दो से तीन मिनट के लिए और ढक कर पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। उसके बाद मैं इसे दोबारा चेक करूँगी।
तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है, अब मैं इसे चेक करूँगी। तो देखिए जो सब्जी में हमने तेल डाला था वो भी अच्छे से ऊपर आ चुका है और जो बड़ियों का साइज़ है वो भी डबल हो चुका है और यही इसकी पहचान है कि हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। तो एक बड़ी मैंने ले लिया है और इसे चाकू की मदद से तोड़कर देखूँगी। तो देखिए कितना आसानी से ये टूट रहा है। तो हमारी सब्जी बनकर तैयार है। इसे एक अलग बर्तन में निकाल लूँगी मैं। मुझे कमेंट के माध्यम से आप एक बार ये ज़रूर बताएँ कि आपने इससे पहले ये सब्जी की रेसिपी देखी थी या फिर खाई है या नहीं खाई है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो देखिए बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। ऐसे ही और रेसिपी देखने के लिए Cook With Apni Rasoi को फॉलो ज़रूर करें। कैसी लगी आपको ये baingan और बड़ी की सब्जी कमेंट में ज़रूर बताएं। और बहुत ही टेस्टी लाजवाब बिहारी स्टाइल ये सब्जी की रेसिपी एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।